हेलो नमस्कार, मैं Bittu jaiswal स्वागत करता हूं आप सभी का आपके प्यारे चैनल Catalyst Educational campus पे। दोस्तों, हम लोग 12th class का biology का चैप्टर 3 का क्वेश्चन आंसर देख रहे हैं एनसीईआरटी का, तो जिसमें से हम लोग 1 से लेकर 5 तक क्वेश्चन कर चुके हैं इसे पहले वाले वीडियो में। आज जो है, आज हम लोग 6 से क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे और कोशिश करेंगे कि 10 तक समाप्त कर दें। 20 क्वेश्चन है टोटल, तो अभी यहाँ 6 से स्टार्ट करते हैं। तो 6 नंबर क्वेश्चन है कि शुक्राणु का नामांकित चित्र बनाइए। तो आप लोगों को शुक्राणु का नामांकित चित्र बनाना है और साथ ही साथ इसका सबका नामांकित नाम, नामांकित करने का मतलब है नाम जोड़ अंकित, यानी सबका सब पार्ट का नाम का, सब पार्ट का नाम लिख देना है। यहीं पे नामांकित चित्र के साथ वर्णन करता तो यहाँ पे सभी भाग का वर्णन करना पड़ता, ठीक है। तो सबसे ऊपर होता है जीव द्रव कला, जिसको कहते हैं प्लाज्मा झिल्ली यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। उसके ठीक नीचे होता है अग्रपिंडक, ठीक है। उसके नीचे क्या होता है? अग्रपिंडक। उसके नीचे केंद्रक युक्त गुणसूत्री पदार्थ, ये सब सब बता दिए हुए हैं। और तीनों को मिलाकर क्या कहते हैं? तीनों को मिलाकर कहते हैं शीर्ष, हेड, ठीक है। और बीच यहाँ ठीक उसके नीचे होता है, हेड के नीचे ग्रीवा। अगर एग्जाम में अगर भूल गए कि ये, ये सब का नाम याद नहीं रहा तो वहाँ पे कम से कम इस भाग को लिख दीजिएगा शीर्ष। उसके बाद नीचे होता है ग्रीवा, उसके नीचे होता है मिडिल पीस यानी मध्य खंड, उसके नीचे सूत्रकणिका जिसको कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया क्यों जरूरी है? तो तैरने के लिए ऊर्जा का स्रोत जो मिलता है वो कहाँ से मिलता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया से ही मिलता है, ठीक। और जो एक लास्ट में एक चित्र जाता है जो इसका टेल गया है यानी पूंछ गया है, ठीक है। तो ये हो गया 6 नंबर क्वेश्चन, इसको बना लीजिएगा बुक से, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन है कि शुक्राणुजनन क्या है, संक्षेप में शुक्राणुजनन प्रक्रिया का वर्णन करें। देखिए ये अगर शुक्राणुजनन पूछ दिया तो मिनिमम 5 मार्क्स का पूछता ही पूछता है, ठीक है। तो ये 5 मार्क्स के हिसाब से आप लोग पहले दिमा-, दिमाग में बैठा लीजिए कि 5 मार्क्स में ही पूछेगा। तो शुक्रजनन क्या है? तो वृषण में अपरिपक्व नर जन्म कोशिकाएं यानी शुक्रजनन यानी स्पर्मेटोजेनेसिस द्वारा शुक्राणु उत्पन्न करती है, जो कि किशोरावस्था के समय यह शुरू होती है। और शुक्रजनक नलिकाओं यानी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स की भीतरी भित्ति में उपस्थित शुक्राणुजन समसूत्री विभाजन द्वारा संख्या में वृद्धि करते रहते हैं। और उसके साथ प्रत्येक शुक्राणु कैसा होता है? तो प्रक-, प्रत्येक शुक्राणुजन द्विगुणित होता है और उसमें 46 गुणसूत्र पाया जाता है, ठीक है। शुक्राणुजन बोल रहे हैं, शुक्राणु नहीं बोल रहे हैं, ये ध्यान में रखिएगा। कुछ शुक्राणुजनों में समय समय पर अर्धसूत्री विभाजन या अर्धसूत्रण, जिसको मियोटिक डिवीजन कहते हैं इंग्लिश में, होता रहता है, जिनको प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाएं यानी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट कहते हैं, और एक प्राथमिक शुक्राणु कोशिका प्रथम अर्धसूत्री विभाजन यानी न्यूनकारी विभाजन को पूरा करते हुए दो समान अगुणित संरचनाओं का रचना, अगुणित कोशिकाओं की रचना करती है, जिन्हें द्वितीयक शुक्राणु कोशिकाएं यानी सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट कहते हैं। यानी छियालीस गुणसूत्र से इस प्रकार उत्पन्न प्रत्येक कोशिका में तेईस गुणसूत्री होते हैं, यानी युग्मक क्या हो गया, आधा हो गया, इसलिए कहते हैं अगुणित। और द्वितीयक शुक्राणु कोशिकाएं दूसरे अर्धसूत्री विभाजन से गुजरते हुए चार बराबर अगुणित शुक्राणु पर पशु यानी स्पर्मेटो स्पर्मेटिड्स पैदा करते हैं, स्पर्मेटिड, और शुक्राणु पशु रूपांतरित होकर शुक्राणु में यानी स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म बनाते हैं, और इसी प्रक्रिया को कहा जाता है शुक्राणु जनन। देखिए ये प्रोसेस काफ़ी लेंदी होता है, तो इसके लिए आपको पूरा का पूरा आपका ऑफलाइन बैच देखना पड़ेगा, या कहीं पे भी देखिए तो शुक्राणु जनन के पूरा क्रिया को समझना पड़ेगा। यहाँ पे हम लोग सिर्फ क्वेश्चन आंसर देख रहे हैं, तो क्वेश्चन आंसर में क्या क्या लिखना चाहिए यही बताएं, इसमें कुछ समझाए नहीं है, ठीक है। तो ऐसा नहीं समझिए कि सिर्फ हम लोग लिखते हुए चल रहे हैं, तो इसके लिए आपको या तो बैच देखना पड़ेगा या आपको किताब सही से देखना पड़ेगा, तभी ये समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शुक्राणुजन की प्रक्रिया के नियमन में शामिल हार्मोन के नाम बताएं। यानी शुक्राणुजनन जब होता है तो उस समय कौन कौन सा हार्मोन काम करता है, तो देख लीजिए। तो सबसे पहले तो गोनेडोट्रोपिन, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन यानी G N R H gonadotropin releasing hormone. दूसरा है पीत पिंडकर जिसको कहा जाता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन यानी एल एच, ठीक है। उसके बाद है पुटकोदीपक हार्मोन यानी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन जिसको कहते हैं एफ एस एच, ठीक, यानी G N R H, L H, F S H और उसके साथ साथ एंड्रोजन्स। ये किसमें मदद करते हैं, तो ये मदद करते हैं शुक्राणु जनन में, ठीक है, ठीक है। यानी शुक्राणु जनन एवं वीर्यसेचन के बारे में देख लिए कि वृषण में जो एक शुक्रजनक निर्माण की प्रक्रिया को ही क्या कहें, शुक्राणु जनन कहें। और शुक्राणु जनन कहाँ पे, एक शुक्रजनन के पश्चात शुक्राणु कहा गया है, सर्टोली कोशिका में अंतःस्थापित होता है। और अंत में जिस प्रक्रिया द्वारा शुक्राणु शुक्रजनक नलिकाओं से मोचित होता है उसी को क्या कहते हैं, वीर्यसेचन यानी स्पर्मिएशन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन है कि सक्रिय प्रद्रव्य यानी सेमिनल प्लाज्मा के प्रमुख संघटक क्या क्या है, यानी सक्रिय प्रद्रव्य में क्या क्या चीज़ मिलता है। तो पुरुष लिंग के सहायक ग्रंथियों के अंतर्गत एक जोड़ा शुक्राशय, एक पुरस्थ ग्लैंड यानी जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रोस्टेट ग्लैंड, तथा एक जोड़ा बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड शामिल होती है और इन ग्रंथियों का स्राव सक्रिय पदार्थ यानी सेमिनल प्लाज्मा का निर्माण करता है, जो फ्रक्टोज यानी फल शर्करा, कैल्शियम तथा कुछ परिकिण्वन परिकिण्वन यानी एंजाइम से भरपूर होता है। ठीक है, तो ये हो गया दस तक क्वेश्चन आप लोगों का कंप्लीट। तो बाय, टेक केयर। और आगे वाला पार्ट जो है ग्यारह से बीस तक वो जल्द ही आएगा।